हेलो दोस्तों, भारत से इंटरनेशनल फ़्लाइटों से ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए यहाँ पर अमीरात एयरलाइंस की तरफ से, कतर एयरवेज की तरफ से, एतिहाद एयरवेज की तरफ से और इसके अलावा लुफ्थांसा एयरलाइंस की तरफ से एक नई जानकारी सामने आ रही है, जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो यदि आप भारत से दूसरे देशों में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें, ताकि इन सभी एयरलाइंस से आ रही इन लेटेस्ट खबरों की जानकारी आप सभी को मिल सके। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को यहाँ पर अमीरात एयरलाइंस की तरफ से जो जानकारी दी गई है वो बता देते हैं। तो अमीरात एयरलाइंस ने यहाँ पर ये जानकारी दी है कि उसने South Africa के लिए अपनी फ़्लाइटों को 10 जनवरी तक के लिए एक्सटेंड कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप यूएई दुबई से South Africa ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो अभी भी कतर एयरवेज और इतिहाद एयरलाइंस अपनी फ़्लाइटों को चालू कर रही है। तो जिन लोगों को भी यूएई दुबई से South Africa ट्रैवल करके जाना है, ऐसे सभी लोग अभी भी यूएई दुबई से ट्रैवल करके जा सकते हैं। और इसके साथ साथ आप सभी लोगों को ये भी बता दें कि UK, जर्मनी और US से South Africa के लिए फ़्लाइटें चालू हो चुकी है, यानी कि इन देशों के लोग अब बिना किसी रिस्ट्रिक्शन और क्वारंटीन के South Africa में ट्रैवल करके जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक बहुत अच्छी खबर यहाँ पर लुफ्थांसा एयरलाइंस की तरफ से आ रही है। लुफ्थांसा एयरलाइंस ने यहाँ पर ये जानकारी दे दी है कि वो भारत से जर्मनी और Switzerland के लिए अपनी नई इंटरनेशनल फ़्लाइटों को 10 जनवरी से चालू कर रही है। जी हाँ दोस्तों, और ये फ़्लाइटें एयर बबल्स के तहत ऑपरेट होंगी, यानी कि यदि आप लुफ्थांसा एयरलाइंस की फ़्लाइट से भी ट्रैवल करके जर्मनी और Switzerland जाना चाहते हैं तो लुफ्थांसा एयरलाइंस भारत के दिल्ली मुंबई एयरपोर्ट से अपनी फ़्लाइटों को 10 जनवरी से चालू कर रही है। लुफ्थांसा एयरलाइंस के द्वारा ऑपरेट की जाने वाली इन सारी फ़्लाइटों का जो शेड्यूल है वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि किस डेट से और कौन से समय पर ये भारत से अपनी फ़्लाइटों को फ्रैंकफर्ट और Switzerland के लिए ऑपरेट कर रही है। इसके अलावा दोस्तों एक और जानकारी आप सभी लोगों के साथ शेयर करना चाहेंगे जो कि Malaysia की तरफ से आ रही है। आप में से कई सारे लोग Malaysia को लेकर सवाल पूछ रहे हैं, तो आपको बता दें कि Malaysia की गवर्नमेंट ने यहाँ पर अब ये जानकारी दे दी है कि Malaysia से जो लोग भी सऊदी अरेबिया के लिए उमराह करने के लिए जाना चाहते थे, ऐसे सभी लोगों के लिए भी अब रिस्ट्रिक्शन लागू कर दिया है, यानी कि Malaysia से अब कोई भी लोग सऊदी अरेबिया में हज और उमराह करने के लिए नहीं जा सकेंगे। बात करें इंटरनेशनल फ़्लाइटों की, तो फ़्लाइटों को लेकर अभी तक कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन इतनी ज़रूर खबर सामने आ रही है कि Malaysia की गवर्नमेंट साल 2022 में अपनी अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर को दुनिया के सभी देशों के साथ खोल सकती है। तो दोस्तों इस समय यही तीन चार जरूरी खबरें सामने आ रही थी आप सभी लोगों के लिए, जिसकी जानकारी आप सभी लोगों को देनी जरूरी थी। यदि इस समय की ये सारी खबरें आप सभी लोगों को अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और ऐसी और लेटेस्ट खबरों को यदि आप रेगुलर बेसिस पर जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।